दिवाली पर एक परिवार की खुशियों पर ग्रहण लग गया। 10 साल के बच्चे ने मां से बम फोड़ने के लिए ग्लास मांगा। मां ने मना किया तो वह दूसरे के यहां से ग्लास ले आया और बम फोड़ दिया। इससे ग्लास फटा और एक टुकड़ा गर्दन में लगने से उसकी मौत हो गई। ये दर्दनाक हादसा उज्जैन में हुआ है। शहर में 24 खंभा मार्ग पर कहारवाड़ी मोहल्ले में अशोक कहार परिवार के साथ रहते हैं। अशोक प्राइवेट काम करते हैं। उनका 10 साल का बेटा ऋतिक कहार है। मंगलवार दोपहर करीब 12 बजे घर पर मां अंदर काम कर रही थी और ऋतिक बाहर खेल रहा था। पिता किसी काम से सिप्रा नदी के रामघाट पर गए थे। कुछ देर में बम फटने की आवाज आई। पता चला कि ऋतिक के गले में स्टील का टुकड़ा फंस गया है, जिससे वो बेसुध हो गया। मां दौड़कर बाहर आई। पड़ोसियों की मदद से उसे जिला अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। बच्चे के पिता सिप्रा नदी पर काम करते हैं। बेटे को बम दिलाने के लिए परिवार के पास पैसे नहीं थे, लेकिन वह बम और स्टील का ग्लास कहां से लाया ये पता नहीं चल सका है। मृतक चौथी कक्षा का छात्र था। घटना का पता चलते ही परिवार वाले घबरा गए। कुछ देर तो समझ ही नहीं आया। पहले उसे सिविल अस्पताल लेकर गए, यहां मना कर दिया तो दो अलग अलग प्राइवेट अस्पताल लेकर गए, यहां भी मना करने के बाद जिला अस्पताल लेकर गए, जहां बच्चे को मृत घोषित कर दिया। पड़ोसियों ने बताया कि ऋतिक ने बम फोड़ने के लिए मां से ग्लास मांगा था, लेकिन उन्होंने मना कर दिया। इसके बावजूद ऋतिक बाहर चला गया। कुछ देर बाद बम फूटने की आवाज और अफरा तफरी मची तो घटना का पता चला। ऋतिक किसी और जगह से ग्लास लेकर आया था। उसने बम पर स्टील का ग्लास रख दिया। जब बम फूटा तो ग्लास के टुकड़े बिखर गए। एक टुकड़ा बच्चे की गर्दन में धंस गया।
अस्पताल गया मैं, नदी से कार काम कर पूरा के आया सिपरा तिराक बल से। मुझे खबर लगी तो मैं वहाँ से दौड़ लगा के आया। घर पर आया तो मेरी आत्मा ठंडी हो गई और वहाँ से चला तो अस्पताल गया, वहाँ पे मेरे बच्चे को मरा हुआ पाया।